नमस्कार, आप देख रहे हैं सवाल आपका, मैं हूं कायनात अंसारी। सड़क पर संसद, इस बार देश में एक नहीं दो दो संसद चल रही है। एक संसद संसद भवन में तो दूसरी जंतर मंतर की सड़क पर। देश में कई बार ऐसे मुद्दे उठे जिनकी गूंज सड़क से लेकर संसद तक सुनाई दी, लेकिन कृषि कानूनों पर किसान संगठन और सरकार के बीच चल रहे गतिरोध को किसान अब अपनी संसद में उठा रहे हैं। संसद में भले ही विपक्ष कृषि कानूनों का मुद्दा उठा रहा है, लेकिन अपने हक की लड़ाई लड़ने के लिए अपने घरों से निकले किसान अपने तरीके से इस मुद्दे को किसान संसद में उठा रहे हैं। शुक्रवार को चली किसान संसद की कार्यवाही में किसानों ने नाटकीय ढंग से अपनी बात समझाने का प्रयास किया। संसद की कार्यवाही की तरह किसान संसद में भी एक घंटे का प्रश्नकाल रखा गया, जिसमें कृषि मंत्री पर सवालों की बौछार की गई। जवाब में केंद्रीय कृषि मंत्री का किरदार निभाने वाले किसान ने नए कृषि कानूनों का बचाव करने की पुरजोर कोशिश की। आखिर में समझाने में नाकाम रहने पर कृषि कानूनों पर मंत्री अपनी नाकामी को मानते हुए किसान संसद में इस्तीफे की पेशकश करते सुनाई दिए दिखाई दिए। इस मौके पर असहमत सभी की आम सहमति से एक प्रस्ताव भी पारित किया गया। प्रस्ताव में कहा गया था कि किसानों को कहीं अधिक संख्या में संचालित होने वाली मंडियों की जरूरत है, ना कि कम संख्या में। प्रस्ताव में केंद्रीय अधिनियम को फौरन रद्द करने की मांग करते हुए दावा किया गया कि इसे संविधान की अनदेखी हुई है। प्रस्ताव में सरकार से मंडी प्रणाली में सुधार लाने की भी मांग की गई ताकि किसानों के हितों की रक्षा हो सके। तो किसान एक तरफ अपनी बात किसान संसद में अपने तरीके से समझा रहे हैं, तो दूसरी तरफ सरकार के जो नुमाइंदे हैं, सरकार में बैठे जो प्रतिनिधि हैं, वो अपनी बात जो है जनता तक और किसानों तक पहुंचाने की बात करते हुए सुनाई देते हैं और कोशिश करते दिखाई देते हैं। लेकिन अभी तक दोनों ही पक्ष अपनी बात से एक दूसरे को आ, सहमत नहीं कर पाए हैं। एक बार फिर से इसी मुद्दे पर कुछ सवाल Khabar Fast ने भी उठाए हैं। पहले डाल लेते हैं उन सवालों पर नजर, उसके बाद करते हैं चर्चा। तो जंतर मंतर पर किसान समस्या का होगा समाधान। अभी तक जो किसान सीमाओं पर डटे हुए थे वो अब जंतर मंतर पहुंच चुके हैं। किसान संसद में कृषि कानूनों को लेकर बात हो रही है। अपना प्रस्ताव लेकर सरकार के पास चर्चा के लिए जाएंगे किसान। क्या अपना प्रस्ताव सरकार के सामने रखेंगे? किसान संसद के चलने से क्या पड़ेगा कोई प्रभाव? क्या विपक्षी दलों से उठ गया है किसानों का भरोसा? ये वो तमाम सवाल जो इस मुद्दे पर उठ रहे हैं। नंबर आपके सामने है। इस मुद्दे से जुड़ी आपकी कोई राय, कोई सुझाव हो, कोई बात आप हम तक पहुंचाना चाहते हो तो आप सीधा हमसे जुड़ सकते हैं और आपके सवालों के जवाब देंगे जिम्मेदार। इस पर बातचीत के लिए हमारे साथ जुड़े हैं बी जे पी के नेता अनिल गोयल और किसान नेता जो कि भारतीय किसान यूनियन चढूनी ग्रुप के प्रवक्ता हैं प्रिंस वड़ेज हमारे साथ जुड़ गए हैं। आप दोनों का ही बहुत स्वागत है। सबसे पहले मैं प्रिंस वड़ेज से ये जानना चाहूंगी, वड़ेज जी, किसानों ने अपनी संसद लगा ली है और कृषि कानूनों को लेकर वहां पर प्रस्ताव भी वो ला रहे हैं, निंदा प्रस्ताव भी लाया जा रहा है, प्रस्ताव गिर भी रहे हैं। यहाँ तक कि अब तो कृषि मंत्री ने जो यहाँ खड़े किए गए थे आ, किसानों के, उन्होंने अपनी नाकामी मानते हुए इस्तीफा भी दे दिया है। आखिर इस सब से आप क्या मानते हैं कि क्या निकलने वाला है? कोई नतीजा, कोई हल निकलेगा क्या? ये मसला हल होगा या फिर इसी तरह से सिर्फ नाटकीय तरीके से ही हल होता रहेगा?
देखिए कायनात जी, जहां तक हमारे मानने की बात है तो हम तो जब पच्चीस नवंबर को दिल्ली गए थे आंदोलन करने के लिए, तो तभी यही मांग करके गए थे आज ही मोदी जी और हमारी चुनी हुई सरकार हमारी मांगे मान लेगी और कानूनों को रद्द करके एम एस पी पर लिखित कानून दे, गारंटी में कानून दे करके हमें घर भेज देगी। अब जो ये सांकेतिक प्रोग्राम हो रहे हैं, हमने किसान संसद का प्रस्ताव इसलिए रखा ताकि जब नेशनल मीडिया और मीडिया हाउसेज उसको दिखाएं तो लोगों तक मैसेज पहुंचे। जो नरेंद्र मोदी, तोमर साहब और भाजपा के नेता बेशर्मी से ये पूछते हैं कि इन काले कानूनों में काला क्या है, तो ये देखिए, एक तो हमने किताब लिख रखी है इन काले का, इन काले कानूनों में काला क्या है, और किसान संसद के माध्यम से हम इस देश को यही दोबारा इन बेशर्म नेताओं को बताने की कोशिश कर रहे हैं, जो आठ महीने से बता रहे हैं कि इनमें काला क्या है। उसमें अलग अलग सांसद किसानों के बनाए जाते हैं जो इसके
ड्रॉबैक्स हैं, लिमिटेशंस हैं कृषि कानूनों की, कहाँ कहाँ किसानों से कुठारघात होगा उसको उठाते हैं और जो कृषि मंत्री होते हैं जवाब नहीं दे पाते। अब सरकार जानती है कि वो इनका क्या हल निकालेगी और कितना लंबा इस आंदोलन को और चलाना चाहिए।
लेकिन कृषि मंत्री तो अभी भी कह रहे हैं कि अगर कोई विषय होगा तभी तो बात होगी, कोई विषय है ही नहीं। किसान अगर सरकार के प्रस्ताव से सहमत नहीं तो अपना कोई प्रस्ताव लेकर आए, बातचीत करने के लिए सरकार के दरवाजे हमेशा खुले हैं।
देखिए, अगर वो कहते हैं कोई विषय नहीं है तो बिना विषय के ग्यारह दौर की वार्ता हो गई। ग्यारह दौर की वार्ता में कोई विषय तो उठा होगा वहां पे। उसके बाद वो कहते हैं कि कोई प्रपोजल भेजें। एस के एम ने, संयुक्त किसान मोर्चा ने लिखित में चिट्ठी डाली है प्रधानमंत्री जी को कि आप आइए चर्चा कीजिए, विषय हमने दिया है, आप काले कानूनों को रद्द कीजिए और एम एस पी पर लिखित में गारंटी कानून बना करके किसानों को दे दीजिए। ये विषय है बात का, इस पर वो एक सार्थक बात सकारात्मक तरीके से करना शुरू करें। किसान हरदम चर्चा के लिए तैयार है।
अनिल गोयल जी, मसले का हल कब निकलेगा? सरकार कब बातचीत के लिए बुलाएगी किसानों को? अभी तक सरकार को ये अंदाजा ही नहीं हो रहा है या ये बात की जानकारी ही नहीं है कि किसान आखिर चाह क्या रहे हैं। क्या ऐसा ही है अभी भी?
कायनात जी, सही मायनों में किसान खुद कंफ्यूज है। हम जब किसानों से बराबर एक बात कह रहे हैं कि कानून के अंदर जहां भी किसानों के हित में जो भी बात हो उसको हम परिवर्तन के लिए तैयार हैं, उस पर चर्चा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन निश्चित तौर पर ये बात को नहीं समझ रहे।
तो नहीं समझते।
और ये बात कहते हैं तो वो सिर्फ कानून वापिस लो, कानून, अगर कानून वापिस लेने वाली बात आती है तो कायनात जी आप एक बात बताएं, अभी तक जितने कानून बने हैं इस तरह के रोज कानून वापिस होंगे?
हर एक कानून को लेकर इस तरह का विरोध तो नहीं हुआ ना अनिल गोयल जी?
ये कहते हैं कायनात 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 जी, मैं थोड़ा लीक से हट करके,
अनिल गोयल जी, हर एक कानून के लिए इस तरह से विरोध तो नहीं हुआ है।
हाँ मैं कायनात जी मैं वही बात कर, मैं इस लीक से हटके थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ।
हम्म
जब सरकार ने टैक्स पेयर से इनकम टैक्स लेना शुरू करा तो क्या उन्होंने टैक्स पेयर से ये बात पूछी कि आपसे इनकम टैक्स लेना है नहीं लेना? सरकार ने तय कर दिया और टैक्स पेयर ने इनकम टैक्स देना शुरू कर दिया। उस इनकम टैक्स से या टैक्स से सरकार ने किसानों को सब्सिडी दी। किसी ने भी ऐतराज देख रहा है आप हमसे टैक्स लेकर के किसानों को सब्सिडी क्यों दे रहे हैं? जो कानून बनाने का काम है वो सांसदों का है। सांसद हमारे बीच में से चुन करके गए हैं और चुन करके जाने के बाद में वहां पर कानून बना है और उसके बावजूद भी कानून बनने के बाद भी वो कहते हैं आप हमारे साथ बैठो, जो जो संशोधन चाहते हो हम करेंगे। अब उदाहरण के लिए जी एस टी का कानून बना था और जी एस टी का कानून बनने के बाद में सरकार ने उसमें संशोधन करे
क्या कृषि कानूनों
बड़े जी
या नहीं करे?
पर संसद में चर्चा करवाई गई?
आती हूँ, बड़े जी आती हूँ, बड़े जी आती हूँ आपकी तरफ।
सरकार सरकार पूरी तरीके से इनके साथ तैयार है हर बात पर बैठने के लिए, लेकिन समस्या का समाधान के रास्ते पर चले। जिद्द से कि भी तीनों कानून वापस लो तो हम बात करेंगे, नहीं तो हम धरने पे बैठे रहेंगे, कानून वापस होंगे तो हम वापस जाएंगे। जिद्द से लोकतंत्र नहीं चलता। लोकतंत्र दोनों की बात सुननी पड़ेगी, सरकार की भी सुननी पड़ेगी, किसानों की भी सुननी पड़ेगी, और उसके अंदर जो भी रास्ता निकले रास्ता निकालना पड़ेगा। रास्ता दोनों ने निकालना है, सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी नहीं है।
लेकिन गोयल जी, एक तरफ सरकार कहती है किसानों से बातचीत के लिए तैयार है, दूसरी तरफ खुद उसी सरकार में बैठे हुए नेता प्रतिनिधि कहते हैं, नेतागण कहते हैं कि किसान नहीं मवाली हैं।
नहीं, देखो सवाल क्या है कि जो छब्बीस जनवरी जो वहां पर सॉरी छब्बीस जनवरी को जो हुआ है और जो भी कांड हुआ है वहां पर लाल किले के ऊपर, वो निश्चित तौर पर देश को बदनाम करने का काम है। और अगर जिन्होंने लाल किले पर ऐसा करा है उनके बारे में अगर कोई कुछ भी कहता है तो वो किसानों के बारे में नहीं करा, या तो किसान कहे कि हमने करा है। अगर मानो वहां पर गैर सामाजिक असामाजिक तत्वों ने आकर के ये करा है, अगर
नहीं तो जो असामाजिक तत्व थे उनको तो देख लिया गया ना, कौन थे, उनकी गिरफ्तारी भी हुई है, सभी तो नहीं थे ना। अभी जो सब बैठे हुए हैं कौन है, सरकार क्या मानती है उन्हें, कौन लोग हैं वो?
नहीं तो सबको आप विषय को मीनाक्षी जी के विषय को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। उन्होंने किसानों को मवाली नहीं कहा, उन्होंने जो हुड़दंगी थे जिन्होंने लाल किले पर जो करा,
उन्होंने कहा आप अभी भी उन्हें किसान कह रहे हैं, मवाली हैं वो। बड़े जी
नहीं
देखिए,
हमारा जो बड़ा स्पष्ट है कि अगर जो भी व्यक्ति है, अगर वो लाल किले पर हुड़दंग कर रहे हैं, उनकी वजह से हमारे सुरक्षा कर्मी को खाई में कूदना पड़ रहा है, वहां पर महिला जो महिला सुरक्षा कर्मी है उनके ऊपर अटैक हुआ।
जो भाजपा प्रवक्ता भाजपा नेता बात कह रहे हैं, ये कुछ अनिश्चितता सी बात कर रहे हैं। मैं कोई बात ऐसे सेटिस्फाई तो नहीं हो पाया। ये बात कर रहे हैं कि संसदों का काम होता है कानून बनाना, तो क्या आपने लोकसभा के अंदर अध्यादेश में आपको ये लाने की क्या जरूरत थी?
अगर ऐसे असामाजिक तत्व करेंगे तो उनको क्या कहेंगे
अध्यादेश तब लाया जाता है जब कोई इमरजेंसी होती है कि देश के अंदर अगर एकदम से कानून ना लाए गए तो किसी तरह का नुकसान होगा। आपने राज्यसभा के अंदर मार्शल बुला करके ध्वनि मत से क्यों ये कानून पास कर दिए? क्यों इनके ऊपर पूरी चर्चा नहीं करवाई? अगर सांसद हैं तो किसान यूनियनें भी हैं, किसान नेता भी हैं, उनसे चर्चा करना जरूरी नहीं समझा आपने ये कानून बनाने से पहले?
भाई?
एक बार किसानों से चर्चा तो कर लेते आप।
संसद में विधेयक विधेयक पास हुआ है, सारे सांसद उसमें मौजूद हैं, उन्होंने अपनी बात रखी है और जो भी बात रखी है उसके अंदर वो पास हुआ है।
उसके बाद आप कह रहे हैं बार बार काला क्या है, काला क्या है। जहां तक आप कह रहे हैं कि लाल किला में हिंसा वालों को किसानों ने किसानों को गुंडा कहा गया, आपके प्रधानमंत्री आंदोलन जी भी बोल रही हैं ऑन रिकॉर्ड, आपके सांसद है मनीष
आप इसके अंदर कानून, इसके अंदर बजाय इस बात के, आज भी जब हम ये बात कह रहे हैं कि जो भी किसानों के हित में होगा, जो भी किसानों के हित में होगा उसको मानने के लिए तैयार है, उसमें परिवर्तन करने के लिए तैयार है, लेकिन विषय किसानों के हित में चाहिए। किसानों के हित में सरकार पूरी तरीके से समझौता करने के लिए तैयार है, लेकिन अगर आप इसको अगर आप इसको दूसरे एंगल से लेंगे, आप इसको राजनीतिक विवाद के एंगल से लेंगे तो निश्चित तौर पर उस तरह से बात नहीं बनेगी।
अरे ये कैसा हित है, छह सौ किसानों की शहादत हो गई, ये कैसा हित है आप लोगों का? छह सौ किसानों की जान ले ली सरकार ने,
आप प्रिंस जी, आप सरकार के आगे प्रस्ताव रखो, सरकार को उसके अंदर किसानों के हित में जो भी
रखा है, आप ले जाइए,
चलिए,
चाहते हो वो हम
आपके माध्यम से
आपने
करने के लिए
भेजें,
कहा कि
तैयार हैं।
आप जिम्मेवारी लीजिए, आपके माध्यम से भेज सकते हैं गोयल साहब, आप लीजिए जिम्मेवारी।
आप रखिए किसान किसानों से आपने कहा कि किसान सरकार के सामने प्रस्ताव रखें और सरकार उस पर बात करेगी। ये प्रस्ताव क्या होगा, किस तरह होना चाहिए, आगे हम इस पर बात करेंगे। कुछ दर्शक जुड़े हमारे साथ में, रणवीर जुड़े हैं रोहतक से, करीम खान हमारे साथ जुड़े हैं मध्य प्रदेश से। स्वागत है आपका रणवीर जी, रखें अपनी बात।
हाँ कायनात जी नमस्कार।
जी नमस्ते।
कायनात जी, मैं अपने गोयल साहब से पूछना चाहता हूँ कि शायद मेरे को लगता है अपने गोयल साहब की अंदर अंतर आत्मा मर चुकी है, क्योंकि ये कह रहे हैं कि मीनाक्षी लेखी ने मोवाली नहीं कहा।
हम्म
और आपसे मैं प्रार्थना करूंगा कि आप इनको वो वीडियो चलाकर दिखाएं। अगर इनकी अंतरात्मा जिंदा है तो ये कहेंगे कि ये बहुत ही गलत कहा है। और हम औरतों की बहुत इज्जत करते हैं, हमारी माँ भी औरत है, हमारी बहन भी औरत है, लेकिन ऐसे सोच बोलने वाली औरत को तो देश से बाहर ही कर देना चाहिए, जो किसानों का खाती और किसानों के लिए ऐसे बोलती है।
अरे भाई, जो पुलिस, जो महिला कांस्टेबल थी, जो महिला,
और जो हमारे प्रवक्ताओं ने किसानों को कभी पाकिस्तानी कभी चाइनीज कह कह के अपनी खुद की छवि खराब की है। और मैंने आपको पांच महीने पहले कहा था कि ये आंदोलन बीजेपी सरकार की रीढ़ की हड्डी को तोड़ने वाला होगा, क्योंकि इनका अहंकार ही इस टाइप का है।
हम्म
ये कहते किसान प्रस्ताव भेजे, प्रस्ताव तो भेजते, प्रस्ताव क्या भेजना, आप बुलाओ, आओ मीटिंग में प्रस्ताव रखो।
हम्म
आप एम एस पी की कानून की गारंटी दो, जो मोदी जी पहले से कहते आ रहे हैं।
हम्म
उसमें बाद में संशोधन होते रहेंगे। अरे समस्या तो आपने खुद पैदा की है, आपके अहंकार ने पैदा की है। दूसरा, आप कहते हैं कि कानून रिपील कैसे किया जाए, कितने कानून सरकार ने रिपील किए हैं और ऑर्डिनेंस लाने की क्या जरूरत थी? राज्यसभा में आपने चर्चा कराई, बोलो।
हम्म
अरे ये बिल थोड़ा ले आ गया तो तानाशाही दिखाई गई है गोयल साहब।
सिंह साहब, आप एक बात बताएं, जब लाल किले पर कांड हुआ था, उस लाल किले के कांड के ऊपर जो महिला कांस्टेबल के साथ दुर्व्यवहार हुआ, अगर उनको मवाली कहा जा रहा है तो उसमें गलत क्या है?
इस बिल पे तो शर्म आती है आपकी पार्टी के ऊपर हमारे को कि देश में ऐसे प्रधानमंत्री भी पैदा हो गए जिनके ऊपर इतना यकीन था कि जनता ने उनको दो बार हमने खुश होकर बनाया बहुत, लेकिन हमें नहीं पता था कि देश को बेचेंगे ये लास्ट में। ये तो सिर्फ गोयल साहब आप जैसे पूंजीपतियों के लिए सरकार आई है।
आप या तो ये कहें कि वहां पर जो लोग थे वो हमारे सब किसान थे। जब आप ये कह रहे हो कि पता नहीं कहां से असामाजिक तत्व आ गए, कौन आ गए, वहां पर किसान ऐसा नहीं कर सकते, तो अगर उनको मवाली कहा जाए तो उस पर आपको ऑब्जेक्शन क्या है?
आप गोयल साहब, आप एक बार जाकर के उस वीडियो को देख करके आइए, होमवर्क करके
चीजों को तोड़ मरोड़ करके पेश करा जा रहा है
अनिल अनिल गोयल
आया करें
बिना चीज।
जी, अनिल गोयल जी, आप दो बातों को एक जगह मिक्स कर रहे हैं।
मीडिया जब आते हैं। मैं भाजपा के प्रवक्ताओं से कहना चाहूंगा, होमवर्क करके आए, वरना ऑन रिकॉर्ड सच सच बात किया करें आप लोग।
आप एक जगह लाल किले की घटना का जिक्र कर रहे हैं, दूसरी जगह हम बात कर रहे हैं जहां किसान धरने पर बैठे हुए हैं।
जो सांसद किसान के बाहर, किसान संसद के बाहर बैठे हैं, मीनाक्षी लेखी ने उनको मवाली कहा,
आप दोनों बयानों को मिक्स कर रहे हैं, दो घटनाओं को आप एक साथ मिक्स कर रहे हैं, दोनों अलग अलग परिदृश्य में चीजें हुई हैं।
कायनात जी, छब्बीस जनवरी को किसने कराया? कौन थे वो छब्बीस जनवरी पर झंडा फहराने वाले?
हम्म
उनको फांसी तोड़ो।
नहीं, जो असामाजिक तत्व थे या जो उत्पाती उपद्रवी थे उनकी पहचान हो चुकी है, पुलिस पकड़ भी चुकी है।
क्यों नहीं आप करते कार्रवाई उनके ऊपर? आप सिरसा में विरोध करने पे देशद्रोह की धारा लगा रहे हो, राजद्रोह की, वहां क्यों नहीं कार्रवाई करते आप उनके ऊपर?
बाकी आप सबको एक लाइन में एक ही डंडे से नहीं हाँक सकते हैं। बहुत शुक्रिया रणवीर जी। करीम खान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बहुत स्वागत है आपका करीम जी, रखिए अपनी बात।
जी कायनात जी आदाब।
जी आदाब।
हाँ, मैं गोयल साहब से पूछना चाहता हूँ मैं गोयल साहब से पूछना चाहता हूँ कि लाखों टन अनाज बारिश में खराब हो रहा है, उनको ढकने के लिए, रखने के लिए जगह नहीं है कि किसानों का भला बाद में करें, पहले देश की सरकार सरकार अपने देश का भला कर ले।
हम्म हम्म हम्म
और रही बात दूसरी, तो इन्होंने किसानों का क्या भला करेंगे? वृद्ध व्यक्तियों को रिजर्वेशन में रेलवे में छूट मिलती थी, बैंक में दो पैसे ब्याज ज्यादा मिलता था, सारी ब्याज दर इन्होंने घटा दी। ये सिर्फ सरकार अपना घर भरने की काम कर रही है। जिनको इन्होंने सिलेंडर दिए थे, आज वो सिलेंडर नहीं भरा सकते। किसानों का भला करना है तो पेट्रोल और डीजल के भाव कम कर दीजिए। जी एस टी में अगर लेना है तो पेट्रोल और डीजल को जी एस टी में क्यों नहीं ले लिया इन्होंने?
हम्म
ये सरासर सरकार अपना भला करना चाहती है, पब्लिक का कोई भला करना नहीं चाहती। मैं इनसे कहता हूँ कि ये सीधा सीधा जवाब दे, गोल मोल जवाब न दे।
बहुत शुक्रिया करीम जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। जी गोयल जी।
कायनात जी, मैं करीम जी की बात मैं समझ नहीं पाया डिस्टर्बेंस की वजह से। करीम जी ने क्या कहा है, अगर आप मुझे बताओगे तो मैं जवाब दे पाऊंगा।
करीम जी यही कह रहे हैं कि अगर आ, सरकार वाकई में किसानों का भला करना चाहती है तो पेट्रोल डीजल की जो बढ़ी हुई दरें हैं उनको कम करे, पेट्रोल डीजल सस्ता करे, जी एस टी के दायरे में उसको लेकर के आए, और जो दूसरी और चीज़ों पर सरकार ने महंगाई बढ़ा दी है, देश की जनता का भला भी करना है सरकार को, उन पर से भी महंगाई को कम करे।
जी।
कायनात जी, बिल्कुल पेट्रोल डीजल के दाम बढ़े हुए हैं, सरकार इस विषय पर पूरी तरीके से चिंतित है। लेकिन आप एक बात बताइए, कोरोना काल अभी निपटा है, कोरोना काल चल रहा है, बल्कि निपटा नहीं चल रहा है, एक महामारी का रूप लिया हुआ है। आज हमारे सामने हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को बचाना है, यानी हर व्यक्ति के पास वैक्सीन पहुंचे, उसको वैक्सीन लगे, तीसरी लहर से कैसे बचा जाए, तीसरी लहर की तैयारी कैसे करी जाए और डॉक्टर्स का, हॉस्पिटल्स का वो सब कैसे करा जाए, और उन सबके अंदर कहीं ना कहीं पैसा लगता है। तो अब आप एक बात बताइए, अब हमारी प्राथमिकता ये है कि किस तरीके से हम देशवासियों को बचाएं, उन सबको वैक्सीन लगवाएं और जो स्वास्थ्य सेवाएं हैं उसको किस तरीके से बेहतर से बेहतर बनाएं, चाहे उसमें ऑक्सीजन प्लांट लगने हैं, चाहे उसके अंदर हॉस्पिटल खुलने हैं, चाहे उसके अंदर और भी जो समस्या है, बेड है, वेंटिलेटर है, वो सब व्यवस्थाएं पूरी तरीके से
कितने ऑक्सीजन प्लांट लगाए आप लोगों ने पिछले एक साल के अंदर? कितने ऑक्सीजन प्लांट
नहीं नहीं गलत।
हो।
लगाए आप लोगों ने?
इधर तीसरी लहर की तैयारी है और इधर कायदा जी,
तो जनता को मार मार के उसकी जेब काट के, आप खुद जानते हैं कितने लोगों की रोजी रोटी यहाँ पर छिन गई है इस कोरोना काल में, नौकरियां चली गई हैं, लोगों के पास काम नहीं है, कारोबार नहीं है।
क्या पैकेज दिया आपने? आर्थिक सहायता क्या दी लोगों को? लोग सड़कों पर मर गए घर जाते हुए, ऑक्सीजन की कमी से लोगों की मौत हुई, डॉक्टर नहीं मिले, कितना पैरामेडिकल स्टाफ भर्ती किया आप लोगों ने?
उस बीच में अगर इस तरह से लगातार महंगाई बढ़ती रहेगी, बीमारी बाद में, पहले बेरोजगारी मार देगी, भुखमरी मार देगी।
है कोई आंकड़ा आपके पास? हवा हवाई बातें आप लोग करते हैं ओनली को नेट करके।
कायनात जी बिल्कुल मैं आ,
चलिए वापस आ जाते हैं, वापस आ जाते हैं जिस पर हम बात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं इसी बीच, अजीत सिंह जुड़े हैं मध्य प्रदेश से, उनको ले लेते हैं, उसके बाद हम इस पर चर्चा करेंगे। स्वागत है आपका अजीत जी, रखें अपनी बात।
मैं ये कहता हूँ मैडम कि किसान का एक बटन दबा देना, पी कर देना ही बहुत बड़ा घातक हो गया है देश के लिए।
हम्म
आज वो सात महीने से हर साल पांच सौ, यदि ये भावना अंग्रेजों में होती तो गांधी जी की औकात नहीं थी कि देश आजाद करा लेते।
जी
पांच सौ आदमी मर गए, सोचने वाली बात है। जो आदमी हीटर ए सी में रह रहे हैं वो बेहद के बात कर रहे हैं। अरे जब सत्तर साल जब अमेरिका से लाल गेहूं आता था पचहत्तर रुपए किलो, तब खा के किसान ने और आज ऐसी उत्पादन कर रहा उसी उसमें कि उसको उसी हाल पर रहने तुमको क्या दिक्कत हो रही। हमने आपको पांच साल के लिए चुना है कि हमारे टैक्स का हमारी आप मांगे माने, ना कि इसके लिए चुना है कि आप अपने विचार थोपे कि आप अडानी को लाएं, आप अंबानी को लाएं। क्या करेंगे निजीकरण करके क्या करोगे, मिट्टी पलीत हो जाएगी।
हम्म
आज एक बे, आज बेरोजगारी पे कोई चर्चा नहीं।
हम्म
बताइए, कोरोना पे बस से बस कोरोना पा गए है और बस।
जी
अच्छा, न्यूज चैनल भी आज तक कभी बेरोजगारी पे डिबेट नहीं की। आज लड़के पढ़ लिख के इतने वो परेशान हैं कि जरा सी बात यदि आप सफर रास्ते में चले और जरा भी विवाद किसी से हो जाए तो मारपीट शुरू हो जाती। क्यों?
हम्म
हर आदमी परेशान है मानसिक रूप से। अरे बेचारे सात महीने से बैठे वो किसान, सत्तर सत्तर साल के जमीन मर चुका क्या देश का?
है क्या मोदी मोदी जी से या अमित शाह से ज्यादा क्वालिफाइड कोई नहीं है दुनिया में? ये बताइए आप, मैं मैं इनसे पूछता हूँ। और भी पहले पंडित जवाहरलाल बहादुर शास्त्री रहे, जो बस्ता टांग के नर्मदा वो गंगा जी पार करके पढ़े हैं। ऐसा मत भवे, क्यों गरीबों, क्यों बेचारों बूढ़ों की जान, जिनके घर के दिए जल बुझ रहे हैं, उनकी आत्मा से पूछो।
अजीत जी, अजीत जी,
ये जिद ठीक नहीं है।
अजीत अजीत जी,
ये जिद एक दिन देश को गृह युद्ध की ओर झोंक देगी। आप ध्यान रख लीजिए इस बात को।
जी अनिल जी, बिल्कुल मैं इस सवाल का जो सवाल अजीत जी ने पूछा है इसका जवाब आपसे लूंगी।
जो हाँ।
बहुत शुक्रिया अजीत जी। एक और दर्शक हमारे साथ हैं, सती बाला चंडीगढ़ से। स्वागत है आपका सती बाला जी, रखें अपनी बात।
Hello,
ji
good evening ma'am.
जी, गुड इवनिंग, कहिए।
मैम मेरा तो यही है कि किसानों के बारे में जो ये हर रोज उल्टा सीधा बोलते हैं, ये इनका सुझाव या इनका भला तो क्या करेंगे, मतलब इनको मोवाली और ये ऐसी बातें बोलते हैं, ये अच्छा नहीं है।
हम्म
बी जे पी के इसमें हो भी पाएगा इनका भला या नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं भी एक किसान की बेटी हूँ।
हम्म
मैं यही पूछना चाहती हूँ मैम, कब तक हमारे घर वाले वहाँ पे बैठे रहेंगे या कोई भी मतलब रिश्तेदार या कोई भी, कब तक इनका भला होएगा? मेरा बी जे पी से यही है, सरकार से यही अनुरोध है कि इनके बारे में जल्दी से जल्दी सोचा जाए।
जी
और नौकरियां रही, नौकरियों के बाद मेरे भी दो बेटे हैं, नौकरियां हस्बैंड की भी नौकरी छूट गई है, वो भी घर पे बैठे हैं मैम, कैसे कैसे गुजारा होएगा?
चलिए जी, बहुत शुक्रिया सती बालाजी हमारे साथ जुड़ने के लिए। अनिल गोयल जी, एक अंतहीन इंतजार की भट्टी में झोंक दिया है सरकार ने।
कायनात जी, अभी
किसान जो बैठे हुए हैं अपनी मांगों को लेकर, उनके घर वाले इंतजार में हैं कि कब उनके अपने घर वापस आएंगे, लेकिन एक प्रण वो लेकर बैठे हुए हैं कि हमें कृषि कानूनों को रद्द करवाना है। सरकार क्या इतना बड़ा दिल नहीं दिखा सकती है? सरकार क्या नहीं कह सकती है कि आइए फिर से इस पर बात करते हैं, फिर से नए सिरे से इस पर काम करते हैं, जो पुराने हैं उनको चलिए रद्द कर देते हैं? क्या इतना कहने कह देने भर से कोई बड़ा तूफान आ जाएगा, बड़ी आफत आ जाएगी?
कायनात जी, मैंने अजीत जी की बात और सती बाला जी दोनों ने कहा है, दोनों की बातों को सुना है, लेकिन दोनों एक बात को ध्यान कर लें।
हम्म
हमारी पार्टी ने किसानों की दुगनी आय हो, ये नरेंद्र मोदी जी की और हमारी सरकार की पूरी डिमांड है।
अरे आप अभी कोरोना काल की बात कर रहे थे ना, कहाँ दुगनी आय, किसकी दुगनी आय हो रही है?
नहीं, मैं किसानों की दुगनी आय
किसानों की हो जाएगी क्या इस तरह से?
तो मैं अरे आप कायनात जी, मेरी कायनात जी कायनात जी सुन तो लो।
पिछले आठ महीने से किसान बैठे हुए हैं धरने पर।
जब दुगनी आय होने का साधन करा था, इसीलिए हमने नीम के यूरिया के खाद पर नीम की कोटिंग कराई, जिससे कि यूरिया खाद का दुरुपयोग ना हो। हमने पूरे मार्केट खोला कि किसान हिंदुस्तान के किसी भी कोने में जाकर के अपने उत्पादन का सही मूल्य प्राप्त करे।
थानों में यूरिया बटा आपके राज्य में, थानों में यूरिया बटा है,
पहले एक एक स्टेट से
साधन उपलब्ध है
डंडे पड़े हैं किसानों
दूसरे
क्या किसानों को
को।
स्टेट पे नहीं जा सकते थे, एक जिले से
उतने कि किसी भी कोने में जाके वो
आप
दूसरे
अपनी फसल को बेच
बताइए,
जिले में नहीं जा सकते।
देंगे?
आप आप
कायनात जी, पहले एक जिले से दूसरे जिले में नहीं जा सकते थे, एक स्टेट से
अनिल गोयल जी आप बताइए, थे आपकी बात सुनते हैं आज, आप बताइए दुगनी आय के लिए क्या रोड मैप है आप
क्या बात कर रहे हैं
दूसरे स्टेट में नहीं जा सकते थे।
दुगनी आय कैसे होगी?
आप?
हम मैं बिल्कुल कायनात जी, कायनात जी मैं दावे के साथ मैं जो बात कह रहा हूं कायनात जी बिल्कुल जो नहीं, पहले दावे के साथ, मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि पहले एक स्टेट से दूसरी स्टेट में नहीं जाता था, एक जिले से दूसरे जिले में
कितने यहाँ पर किसानों की बात खबरें आती थी कि दूसरे स्टेट से लाके यहाँ पर बेच रहे हैं किसान अपनी फसल। आप कह रहे हैं कि पहले नहीं होता था, ऐसे अब शुरू हो गया है।
आजादपुर का संतरा haryana में नहीं
पाबंदी थी। आज
वणित जी,
बिकता क्या?
कोई कहीं का भी किसान पूरे हिंदुस्तान में कहीं भी जाकर के अपनी अपना उत्पादन बेच सकता है, उसको उचित मूल्य मिल सकता है।
haryana की सब्जियां आजादपुर आजादपुर मंडी में नहीं जाते क्या? कमाल की बात, वाहियात बातें कर रहे हैं आप ऑन रिकॉर्ड बैठ करके। हिमाचल का सेब सारे देश में नहीं बिकता क्या?
निश्चित तौर पर जो किसानों के हित में फैसला है, हमने जितने भी फैसले करे हैं वो किसानों के हित में करे हैं, हमने किसी भी बड़े लोगों के हित में नहीं करे, किसान के हित में जो फैसला है वो हमने करा है।
कौन सा कानून था जो रोकता था किसानों को अपनी फसल को अपनी जिन्स को बेचने से रोकने के लिए? बताइए।
मंडियां ज्यादा खोलने की जरूरत थी, किसान भी इस बात को
और आज
स्वामीनाथन आयोग
कह रहे हैं पहले
मंडियां खुल रही हैं,
की रिपोर्ट कहती थी दो सौ
से ज्यादा
मंडियां लगातार
बयालीस हजार मंडियां होनी चाहिए, हर पांच
मंडियों को खोलने की जरूरत है। सरकार उस ओर तो ध्यान
मंडियां लगातार
किलोमीटर की रेडियस में मंडी चाहिए।
नहीं दे रही है।
कितनी मंडियां बनाई आपने?
सरकार कह रही है कि मंडियां थी, मंडी है और रहेगी।
कायनात एक हजार करोड़ रुपया, एक लाख एक लाख हजार करोड़ रुपया हमने मंडियों को सुधारने के लिए सरकार ने दिया।
सिस्टम नहीं सुधार रही है सरकार।
सरकार पूरी सुविधा दे रही है, सरकार ने मैक्सिमम खरीदारी करी है, अनाज की खरीदारी हो, जो भी खरीद फसल की, उन्होंने पूरी तरीके से खरीदारी करी है। निश्चित तौर पर चाहे वो खरीदारी का मामला हो, एम एस पी पर हमने खरीदारी करी है, किसानों का उचित मूल्य पर पैसा दाम मिलता है, उसके लिए हमने उनको पूरा हिंदुस्तान को बाजार उपलब्ध कराया है।
पूरे देश की प्रोडक्शन का पंद्रह फीसदी भी नहीं खरीदा आप लोगों ने। पूरे देश की प्रोडक्शन का पंद्रह फीसदी भी नहीं खरीद पाए आप लोग। ऑन रिकॉर्ड बात कीजिए आप।
मार्केट के अंदर बेचो उनकी मर्जी, मार्केट के बाहर बेचो उनकी मर्जी, बिचौलियों से किसानों को बचाया है, किसानों की दुगनी आय हो इसके लिए हम पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। लेकिन आप उसके ऊपर राजनीति करें, उसके ऊपर राजनीतिक एजेंडा चलाएं इस तरीके से। और जब हम आप सबसे ये बात कहते हैं कि आप जो भी सुझाव है, जो भी कानून में परिवर्तन चाहते हो, सरकार परिवर्तन करने के लिए तैयार है, लेकिन आप इस मांग को छोड़ो कि तीनों कानून रद्द हो।
अरे जब आप ये मानते हो कानून में खामियां हैं तो आप रद्द क्यों नहीं कर देते इनको?
आप तीनों कानून में किसानों में जो भी है वो परिवर्तन करा लो, सरकार इसको मना नहीं कर रही, लेकिन आप तीनों कानून वापिस लो, ये जिद तो गलत है।
क्यों देश के किसानों को मरवाने पे तुले हो आप लोग? आप मानते हो ना कानून में खामियां, रद्द करने में क्या दिक्कत है? कोई मूछ का सवाल बना लिया आप लोगों ने, कमाल की बात करते हो आप लोग।
उसके अंदर जो भी जरूरत लग रही हो और वो किसानों के हो, हम बदलने को तैयार हैं, मना कब कर रहे हैं इस बात के लिए। लेकिन आप जिद पर, आप कानून नहीं हो
तो आप रद्द कीजिए ना कानूनों को, आप रद्द कीजिए।
अगर कमियां खामियां नहीं होती तो शायद बदलने की नौबत भी नहीं आती।
पाता
जो आप कह रहे हैं कि संशोधन के लिए सरकार तैयार है, इसकी नौबत भी नहीं आती अगर बात यही
जब खामियां हैं तो आप रद्द कीजिए।
नहीं।
होती। किसान तो आ, का, पूरे के पूरे कानूनों में ही कमी देख रहे हैं, कोताही देख रहे हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि रद्द हो जाए। सरकार अगर रद्द कर देती है तो क्या बड़ा नुकसान होने वाला है कि सरकार को? किसान तो कह रहे हैं कि चलिए नए सिरे से अगर आप बनाना ही चाह रहे हैं तो बनाइए, लेकिन हमारी भी राय उसमें शामिल होनी चाहिए, हमसे भी मशवरा होना चाहिए, हमसे भी पूछा जाए।
हमने कायनात जी, अगर सारे टैक्स पेयर मिलकर के ये कहें कि हमसे इतना टैक्स ना लिया जाए, टैक्स पेयर मिलकर के ये कहें कि भाई आप जो है सब्सिडी नहीं दो, क्या सरकार उनकी बात मान जाएगी? आप एक नई तरीके की चीज खड़ी करना जिसमें पूरे देश के अंदर मतलब सही मायनों में एक अराजकता टाइप की चीज आ जाएगी। फिर तो हर टैक्स पेयर का मैं टैक्स दे रहा हूँ, मेरे टैक्स की कमाई को सरकार बर्बाद क्यों कर रही है?
यहाँ एक किसान वर्ग की बात हो रही है जिसका कहना है कि उसकी रीढ़ की हड्डी टूट जाएगी, देश भर को,
इसलिए आप नहीं, आप कायनात जी, कायनात जी, कायनात जी आप एक बात बताएं, कायनात जी एक बात बताएं,
आप टैक्स की बात कर रहे हो, लोगों को खाना नहीं मिल रहा किसानों को, एक आत्महत्या करने वाला
देश भर पर असर
हिंदू
वर्ग है, आप उसको
पड़ेगा, खुद
सरकार को
क्यों टैक्स से कंपेयर कर
किसान कह रहे हैं इन
सरकार
रहे हो?
कानूनों का।
सरकार सरकार को एक सौ चालीस करोड़ लोगों की चिंता है, सरकार एक सौ चालीस करोड़ के लोगों के बारे में सोचेगी।
अनिल गोयल जी, जब तेल पर दाम बढ़ रहे थे तो सरकार ने साफ कहकर अपना पल्ला छुड़ा लिया कि तेल कंपनियों का ये क्षेत्राधिकार है, सरकार इसमें दखलंदाजी नहीं कर सकती, तेल की कीमतें जो है तेल कंपनियां तय करती हैं।
सरकार संवैधानिक तौर के नहीं
कल को यही अगर दाम जो है पूरी तरीके से निजी निजी हाथों में चला जाएगा, जिस बात का अंदेशा किसान जता रहे हैं, तो फिर सरकार यहाँ भी पीछे अपना पल्ला झाड़ लेगी।
नहीं निजी हाथों में नहीं जाएगी। जब हम एम एस पी पर सरकार खरीद रही है ना, हर पिछले साल से ज्यादा उसने खरीदारी करी है ना, नहीं तो आप जब हम जब हम ये कह हम वही तो
तो ये इसी बात की तो गारंटी मांग रहे हैं किसान। अगर यही बात लिखित में सरकार कानून बना दे, बात फिर वही आके अटक जाती है। सिर्फ ये जानना है कि कैसे इसका हल होने वाला है, कौन पहल करने वाला है, कौन किसको प्रस्ताव देने वाला है, सरकार देगी या किसान देंगे। जल्दी से अंतिम प्रतिक्रिया गोयल जी।
हम तो किसानों के साथ हर तरीके से बात करने को तैयार हैं, समस्या का समाधान करने के लिए तैयार हैं। किसान तीनों कानून को वापस लेने की जिद छोड़ करके खुले मन से विचार चर्चा बड़े मन से आए और हम उनके लिए तैयार हैं।
बड़े जी, बड़े जी, बात वही आ गई, फिर से बात वही घूम फिर के। बड़े जी,
देखिए कायनात जी, भाजपा प्रवक्ताओं के पास बातों को गोल गोल घुमाने के सिवा कुछ ज्यादा होता नहीं है, होमवर्क करके आते नहीं और ना इनके पास कोई फैक्ट होता है। दो चार बातें हैं इनके पास, पाकिस्तान आतंकवाद, किसानों की बात करें तो बिचौलिया, डबल इनकम। इनसे पूछे कि रोड मैप क्या है, इनके पास कोई जवाब नहीं है। आपने देखा चार पांच कॉल्स आपने ली, किसी भी कॉलर की भावना समझी आपने? इनको तो वैसे ही शर्म से टीवी डिबेटों में आना ही नहीं चाहिए, इनके पास जवाब देने को कुछ नहीं है। छह सौ किसान शहीद कर दिए, ऊपर से वाहियात बातें कर करके देश का माहौल खराब कर रहे हैं ये लोग, मोबाइल गुंडा कह करके। तो कहना जी मेरे तो
किसान जाएंगे सरकार के सामने प्रस्ताव रखेंगे कोई बातचीत के लिए, कोई रोड मैप किसान रखेंगे? किसान मानते हैं, किसान मानते हैं सरकार के पास नहीं लेकिन किसानों के पास है, वो अपनी बात समझाएंगे।
हमने प्रस्ताव रखा हुआ है कायनात जी, आपके चैनल के माध्यम से फिर हमने प्रस्ताव लिखित में दिया हुआ है, आपके चैनल के माध्यम से फिर मैं दे रहा हूँ, बताइए कि तीन काले कानूनों को रद्द कीजिए, एम एस पी पर लिखित गारंटी का कानून बना के दीजिए लिखित में, किसान आंदोलन खत्म हो जाएगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का हमारे साथ इस बातचीत में जुड़ने के लिए।
यही हमारा प्रस्ताव है।
लेकिन जो अभी आपने बात कही उसके लिए सरकार अभी तक जो है वो तैयार नहीं दिखाई देती है। तो दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे किसान आंदोलन को लंबा अरसा बीत चुका है, लेकिन जहां किसान अपने पहले वाले रुख पर कायम है तो वहीं सरकार का तर्क है कि वो जितने विकल्प दे सकती थी दे चुकी है। कृषि मंत्री की माने तो किसानों ने सरकार के प्रस्ताव को जब अस्वीकार किया तो उन्हें अपनी तरफ से प्रस्ताव लाने के लिए भी कहा गया, लेकिन अभी तक किसानों ने ऐसा कोई प्रस्ताव सरकार के सामने नहीं रखा है। कुल मिलाकर दोनों ही पक्ष एक दूसरे की तरफ से प्रस्ताव लाने के इंतजार में है, लेकिन पहल कौन करेगा ये अब भी बड़ा सवाल है। फिलहाल के लिए मेरे साथ बस इतना ही। आप देखते रहें Khabar Fast. नमस्कार।